अस्सलाम वालेकुम welcome to my channel cook with Shaheen Sultana. तो गाइस आज की रेसिपी है सबसे हट के मेरे स्टाइल में मैं आज बना रही हूँ। उम्मीद रखती हूँ आप सबको बेहद पसंद आएँगी। तो आज मैं बना रही हूँ स्पेशल आप सबके लिए, ये है pizza samosa. जी हाँ, आप ठीक सुन रहे हैं, pizza samosa, जिसमें मैंने चिकन भी ऐड किया है। तो आपको ये ज़रूर और ज़रूर पसंद आएगा। चलिए हम इसकी इंग्रेडिएंट्स जान लेते हैं और इसका प्रोसेस क्या है देख लेते हैं। देखिए इतना क्रिस्पी है जैसा कि रेस्टोरेंट स्टाइल में हम मैं बना रही हूँ, हलवाई स्टाइल में। चलिए तो सबसे पहले हम ढाई कप मैदा ले लेंगे। आपके मेज़र के हिसाब से आप लीजिए, मुझे तो ढाई कप मैदा लेना है। देखिए आप कम या ज़्यादा ले सकते हैं, सौ ग्राम लीजिए। ये है डालडा जो मैंने सौ ग्राम इसमें ऐड किया है, और ये है ऑयल जो मैंने पाँच से छः टेबल स्पून ली हूँ। सेम टू सेम मैं ये समोसा जो बना रही हूँ हलवाई स्टाइल में, तो आप ज़रूर और ज़रूर ट्राई कीजिए। क्रिस्पी। थोड़ा सा नमक इसमें डालती हूँ, आप आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग लीजिए नमक। और ये है ऑरिगेनो। जब pizza samosa बन रहा है तो ऑरिगेनो ज़रूरी है इसमें डालना। तो देखिए ये थोड़ा सा ऑरिगेनो डाल रही हूँ। और चलिए हम ये सारे इंग्रेडिएंट्स इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अच्छे से मिक्स करना है और जब आपकी मुट्ठी इसमें अच्छे से बनने लगी है तो समझिए ये परफेक्ट है समोसों के लिए। अच्छे से मिक्स कर लीजिए। देखिए इस तरह से मुट्ठी बनना है आप, तो ये परफेक्ट समोसों के लिए या पट्टियों के लिए अब ये परफेक्ट है। तो थोड़ा थोड़ा पानी करके हम एकदम रोटी जैसा डो बनाएंगे। आप थोड़ा सा सख्त भी रख सकते हैं, लेकिन समोसे का डो जो होता है वो नरम होता है। तो जैसे हम रोटियों के लिए बनाते हैं वैसा ही डो बनाइए आप। इसे अच्छे से गूंदिए आप, थोड़ा थोड़ा पानी करके डालिए, एकदम पानी मत डालिए।
देखिए इस तरह से। तो ये डो बनकर तैयार हो चुका है। अब इसे हम थोड़ा सा ऑयल लगाकर अप्लाई करके इसे हम ढक कर रख देंगे। आधे घंटे के लिए छोड़ दीजिए। अब चलिए हम, मैं चिकन ली हूँ 500 ग्राम और इसमें वन टेबल स्पून नमक डाल रही हूँ। थोड़ी सी हल्दी है, दो चुटकी। और ये है मिर्च, वन टेबल स्पून मैं डाल रही हूँ। मुझे तो तीखा पसंद है। और ये इसमें मैं डाल रही हूँ भुना हुआ ज़ीरा वन टीस्पून। ये है काली मिर्च हाफ़ टी स्पून हाफ़ टी स्पून मैं बाद में डालूँगी। और ये है धनिया पाउडर वन टीस्पून। थोड़ा सा अदरक लहसुन डालिए इसमें, बस थोड़ा सा one teaspoon teaspoon table spoon नहीं टीस्पून। तो चलिए हम इन सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे चिकन के साथ। इसे अच्छे से मैरिनेट करके हम इसको थोड़ी देर के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देंगे। मैंने विनेगर में इसे अच्छे से वॉश किया है चिकन को। देखिए छोटे छोटे पीसेस करना है आपको बड़े बड़े पीसेस नहीं रखना है, वरना समोसा नहीं बनेगा। देखिए इस तरह से। इसे ज़्यादा रेस्ट की ज़रूरत भी नहीं है, बस पाँच से छः मिनट। चलिए अब मैं ये चिकन मसाला डाल रही हूँ इसके अंदर। वन टेबल वन टीस्पून लगेगा इसमें। तो देखिए वन टीस्पून मैं इसमें डाल चुकी हूँ। अब ऑयल ले लीजिए आप, पचास से सौ ग्राम के आसपास, यानी कम ही लीजिए। पचास ग्राम ले ले लीजिए, ले चुकी हूँ मैं ऑयल। तो अब इसमें मैं ये सारा जो चिकन मैंने मैरिनेट करा था वो इसमें डाल रही हूँ। फाइव मिनट्स के लिए रखी थी मैं, फाइव से टेन मिनट्स रख लीजिए आप। चलिए इसे अच्छे से हम सौटे करेंगे। अच्छा सौटे होना है इसे, अच्छा से सौटे कीजिए। अब इसका पानी रिलीज़ होगा, हम इसे ढककर छोड़ देंगे। थोड़ा सा सौटे कर लीजिए आप। तो ये ढककर हम इसी के पानी में हम इसे रिलीज़ होने के बाद ये उसमें ही पक जाएगा, गल जाएगा। अब मैं थोड़ा सा चाट मसाला इसमें ऐड करूँगी, वन टीस्पून। इससे बहुत टेस्टी हो जाता है चिकन। अब मैं देखिए चिकन अच्छा सा फ्राई हो गया है। अब इसमें मैं शेजवान चटनी डाल रही हूँ और इसके अंदर मैं देखिए शेजवान चटनी है और पिज़्ज़ा सॉस है, ये सब वन वन टेबल स्पून और ये थोड़ा सा ऑरिगेनो इसमें डालूँगी मैं। देखिए।
और ये है कश्मीरी लाल मिर्च, ये कलर के लिए है, थोड़ी सी छिड़क लीजिए। अब स्लो फ्लेम पे मैं ये बना रही हूँ। अब इसमें मैं ये पूरे वेजीज ऐड कर दूँगी, जैसे कि ये है ऑनियन, वन ऑनियन छोटा सा, और ये है हरी और पीली और ग्रीन, जो red and green yellow Shimla मिर्च इसमें मैं ऐड कर रही हूँ बारीक बारीक पीसेस करके। अब चलिए हम इसे भी अच्छे से सौटे करेंगे। ऊपर नीचे करके पूरा अच्छे से मिक्स कर लीजिए आप चिकन के साथ। इसे फ्राई होने दीजिए। एक दो से तीन मिनट में ये फ्राई हो जाएगा। अब इसमें मैं मेयोनेज़ डाल रही हूँ। मेयोनेज़ आप दो टेबल स्पून लेना है, इसमें बहुत टेस्ट अच्छा आता है। ये फन फ़ूड का है, मैं ले रही हूँ। थोड़ी सी फ्रेश क्रीम आप चाहे तो डाल सकते हैं या नहीं तो नहीं, मैं थोड़ी सी डाल रही हूँ। ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो डालिए या वरना आप स्किप कर सकते हैं इसे क्रीम को। मेयोनेज़ तो कंपलसरी है। जो हम pizza Samosa बना रहे हैं तो इसके अंदर पूरा पिज़्ज़ा के इंग्रेडिएंट्स होना कंपलसरी है। और ये है काली मिर्च काजू का पाउडर, दो मैंने फ्रीज़ करके रखी थी काजू को, और उसमें हम जब इसे कूटेंगे तो ये अच्छे से पाउडर बन जाएगा। मैं काली मिर्च के साथ इसे कूट कर इसमें डाल डाल दिया है। तो देखिए हमारी ग्रेवी भी अच्छी सी बन, ये जो टॉपिंग है समोसे की जो फीलिंग है वो अच्छी सी बन चुकी है, स्टफिंग। देखिए इस तरह से बस ये पूरा कंप्लीट हो चुका है। अब इसे हम नीचे उतार देंगे स्टोव से। ये सारी चीज़ें मैं एकदम स्लो फ्लेम पे बना रही हूँ। चिकन फ्राई होने के बाद आप एकदम से स्लो फ्लेम पे बनाइए। तो चलिए इसे हम नीचे उतार देते हैं और इसे ट्रांसफ़र करते हैं एक प्लेट में, ताकि ये स्टफिंग जल्द से जल्द ठंडी हो जाए। और इसके ऊपर मैं ये हरा मसाला यानी हरा धनिया डाल रही हूँ। हरे धनिया के पत्तियाँ आप डालिए, ये बहुत लज़ेदार होते हैं। तो चलिए हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं इसे ठंडा करने के लिए। जब तक ये ठंडा हो जाए हम आटे को थोड़ा अच्छा सा मसल लेंगे। और इसमें मैं चीज़ ग्रेट करूँगी।
देखिए इस तरह से। और चीज़ आपके पास ये अगर ऐसा है तो आप ऐसी चीज़ लेकर आप ग्रेट कीजिए, अगर नहीं है आपके पास तो ये गो चीज़ है। अगर आपके पास नहीं है तो आप पैटीज़ भी ले सकते हैं, चीज़ के पैटीज़ जो आते हैं वो भी ले सकते हैं। मैं वो भी बता रही हूँ, वो भी डाल रही हूँ मैं, ये भी डाल रही हूँ। देखिए ये गो चीज़ है। मोज़रेला चीज़ अगर आपके पास है तो वो भी डाल सकते हैं आप। बहुत अच्छा शानदार बनकर तैयार होता है। चाहे तो आप ये रेस्टोरेंट में भी बनाकर डाल सकते हैं। देखिए ये पैटीज़ है, चीज़ पैटीज़। देखिए ये भी मैं इसमें डाल रही हूँ। तो अब तब तक वो ठंडा हुआ होगा, हम इसे अच्छे से गूंद लेते हैं, मसल लेंगे इसे, थोड़ी सी मालिश कर देंगे इसकी। अच्छा सा मसाज कीजिए आप डो को। जितना आप अच्छा सा इसे मसलेंगी उतना अच्छा सा समोसा बनकर तैयार हो जाएगा। तो गाइज़ मेरी रेसिपीज़ अगर आपको पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए जो सब्सक्राइब नहीं किए हैं, और प्लीज़ बेल आइकन पे प्रेस करना मत भूलिए। तो एक एक लोइयाँ हम बना लेते हैं इसके और इसे बेल लेते हैं। देखिए मैं आपको दो तरीके से बता रही हूँ, बिना डस्ट के और एक डस्टिंग करके बता रही हूँ। बिना डस्ट के आप ऐसा बनाएंगे तो ये फैलेगा नहीं। थोड़े कुछ लोग बिना डस्ट के बनाते हैं क्योंकि तेल काला ना पड़े, लेकिन उसमें बहुत मेहनत लगती है बनने में, क्योंकि हम हम जो रोटी बेल रहे हैं समोसों के लिए, जो पट्टी बना रहे हैं वो बहुत लेट करेगी। तो अब चलिए इसकी सैलरी बनाएंगे हम। ये घोल बना लेते हैं। थोड़ा सा मैदा डाली हूँ मैं, थोड़ा सा पानी डालकर इसका अच्छा सा पेस्ट बना ले रही हूँ मैं चिपकाने के लिए। देखिए इस तरह से थोड़ा थोड़ा पानी कीजिए, आप ज़्यादा लिक्विड मत रखिए, एकदम थिक होना है इसका पेस्ट। तो इस तरह से अब एक ब्रश की सहायता से हम इसे अच्छे से कोट कर सकते हैं। इसके साइड्स अब कट कर लीजिए, दो भाग में बना लीजिए, एक आप एक पराठे को दो भाग में कर लीजिए। चलिए अब इसमें हम स्टफिंग करते हैं।
देखिए, हमारी स्टफिंग भी अच्छे से ठंडी हो चुकी है रूम टेम्परेचर पर। तो आप, आपके हिसाब से इसमें फीलिंग आप ज़्यादा लेना चाह रहे हैं तो आप फील कीजिए ज़्यादा या कम है तो कम स्टफिंग आपकी मर्ज़ी है। मैं इसमें दो दो स्पून डाल रही हूँ क्योंकि हमारा समोसा भी बनना है, वरना ये बंद नहीं होगा। तो साइड से हम देखिए ये पेस्ट कर देते हैं इसके साइड्स को और इसे अच्छे से एक शेप दे देंगे समोसे का। देखिए इस तरह से तो ये परफेक्ट बनकर रेडी हो रहा है और ये अच्छे से प्रेस भी हो रहा है। देखिए इस तरह से प्रेस करना है आपको। अब ये खुलेगा नहीं, अच्छे से फ्राई हो जाएगा और आप एक एक करके आप पूरे रेडी कर लीजिए। देखिए मैं ढाई कप मैदे में सोलह समोसे बनकर तैयार हो चुके हैं। मैं ढाई कप मैदा ली हूँ तो उसके अंदर पूरे सोलह समोसे बनकर रेडी हुए हैं। तो एक चपाती में दो समोसे बनते हैं। तो आठ में सोलह हो गए हैं। इस तरह से पूरी फीलिंग भी बराबर हो गई, स्टफिंग भी पूरी बराबर हो गई, इस डो के हिसाब से बराबर हो गई है। इतने जायकेदार होते हैं ये pizza Samosa, आप ज़रूर और ज़रूर ट्राई कीजिए। आपके समोसे अच्छे बनना है तो आपको डो अच्छा सा बनाना है इसका। और जो डो मैंने बनाया है मेरे मेथड से आप ज़रूर ट्राई कीजिए, इंशाल्लाह आप ज़रूर कामयाब हो जाएंगी बनाने में। तो देखिए इस तरह से आपको लोई को इस तरह से करना है, मसल कर आप हथेली की सहायता से। देखिए अब इसे थोड़ा सा मैं डस्ट कर कर बना रही हूँ, ये फास्ट बनती है इस तरह से। तो दो तरीके से मैं बना रही हूँ, आपको बता रही हूँ। तो अब आपकी मर्ज़ी है, आप चाहे तो बिना डस्ट के बनाइए, चाहे तो आप डस्ट कर कर बनाइए। तो देखिए गाइस इस तरह से बड़ी हो रही है। हम डस्टिंग करने से इसकी जो लेंथ है वो बड़ी हो रही है। चलिए हम रोटी बड़ी कर सकते हैं डस्ट लगाने से। अब इसे आधा आधा कर लेते हैं हम, इसमें भी हम स्टफिंग करेंगे।
देखिए, हमने जो मैदे का घोल लिया था, उससे हम इसे अच्छे से प्रेस कर लेंगे लगाकर। ये पेस्टिंग कर लेंगे और पेस्ट करने के बाद आप इसे अच्छे से प्रेस कर लीजिए, ये समोसा रेडी हो गया। देखिए, इस तरह से बहुत आसान है बनाना। एक बार आप ट्राई कीजिए, आप खुद बार बार बनाएँगे। बहुत इजी है, कोई परेशानी नहीं है आपको बनाने में, ये बहुत आसान होता है और एकदम हलवाई जैसा समोसा बनकर रेडी हो जाएगा। तो ये pizza samosa आप सबको कैसा लग रहा है, आप ज़रूर और ज़रूर मुझे गुड कमेंट्स कीजिए। इस तरह से आप पेस्ट कर कर इसे एक एक करके पूरे आप इस तरह से बना लीजिए। तब तक मैं एक कढ़ाई में तेल गरम कर लूँगी समोसों के ज़रूरत के हिसाब से। एक एक मैं छोड़ूँगी। देखिए, हीट करके मैंने एकदम लो फ्लेम पे रख दिया है, यानी ज़्यादा गर्म नहीं रहना है आपका ऑयल, बस स्लो फ्लेम पे ही आपको बनाना है। और जब आपको हिलाना भी नहीं है, वो खुद ब खुद फ्राई होके ऊपर आ जाएगा। देखिए, ये ऊपर आना शुरू हो गया। तो देखिए, इस तरह से उलट पलट कर आप इसे अच्छे से फ्राई कर लीजिए, एकदम ब्राउन कलर जैसा हलवाई स्टाइल में। वही कलर आप आने दीजिए, जब तक इसे स्लो फ्लेम पे इस तरह से ही होने दीजिए। वो खुद ब खुद वो स्लो फ्लेम पे आप एकदम इतना सुनहरा कलर हो जाएगा, जैसे कि गोल्डन फ्राई, बहुत अच्छे तरीके से आएगा वो खुद ब खुद कलर। आप जल्दबाजी मत कीजिए, हाई फ्लेम पे मत बनाइए, स्लो पे बनाइए। तेज़ आंच पे अगर आप बनाएँगे तो समोसा ऊपर से फ्राई हो जाएगा, लेकिन अंदर से कच्चा रह जाएगा। अगर आप स्लो तेल स्लो हीट पे बनाएँगे, तेल का टेम्परेचर आप एकदम स्लो हीट पे रखेंगे तो वो देखिए इस तरह से बनेगा। देखिए, अंदर से भी वो पक जाएगा और ऊपर से भी एकदम क्रिस्पी बनेगा, सेम हलवाई जैसा। ये दो तीन ट्रिक्स अगर आप समझ कर बनाए हैं तो बेहद अच्छा बनता है समोसा, चाहे आप कौन से भी स्टफिंग करके बनाइए। एक एक तरफ अगर ये होने के बाद फिर आप दूसरी तरफ इसे पलट लीजिए ताकि दो तरफ से भी अच्छे से सेके जाएं।
तो इसी तरह से आप एक एक करके सारे फ्राई कर लीजिए। तो देखिए गाइस, हमने सारे समोसे फ्राई कर लिया है इस तरह से। तो देखिए कितने फ़र्स्ट क्लास लग रहे हैं, सेम टू सेम हलवाई जैसे। तो आपको कैसा लगा ये pizza samosa? Please good comments कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और जिसे भी पसंद आना है प्लीज़ मुझे गुड्स कमेंट्स कीजिए। चलती हूँ, दुआ में याद रखना। Allah hafiz.